वेगएडिये सब्सक्राइबर तो आज की सुड़ों पर एक नहीं दो नहीं पूरे तीन ऐसे अप्लिकेशन के बारे में बताने वालों जिन में कि आप प्रोफेशनल फोटो एडिटिंग कर सकते हो बिल्कूल फ्री तीनों के तीनों एप्लिकेशन फ्री फोटो एडिटिंग ऐसा इंटरफेस आएगा अब यहां पर फोटो को पर आपको सिंप्लि सा क्लिक करना अपने फोटो को से लेट करना एंड उसके बाद हमें यहां पर एडिटिंग टूल देखने को मिल जाती है ठीक है अब इसमें जो इंपोर्टेंट है ना उसी के बारे में हम बात करेंगे इसे क्यार यह फिल्टर फिल्टर तो इंप्रडर नहीं है आप तो जानते यह फिल्टर महानेगाइ बाते में काफी सारह फिल्टर मिलेगा को यूज्ड कर लेंगे ठीक है कर सकता हूं and saturation मढ़ा लिया उसका luminous कम कर सकता हूं ठीक है तो इस तरीके से करके HSL का use किया जाता है I hope आपको समझ में आ गया ठीक है एंड इसी तरीके से यहां पे काफी सारे चीज़ें मिल जाती है अगर आपको अपना background को एक क्लिक में रिमूव करना या फिर चेंज करने तो background के उपर आपको टैप कर देगा एंड उसके बाद कुछ इस टैप का background आपको सेलेट कर सकते हो आपको background एक क्लिक में यहां पे चेंज हो जा रहा है ठीक है तो यह में थाड़ा आप यूज कर सकते हो अपने background को चेंज करें के लिए अगर आपको नियोन इफेक्ट अपने उपर एड़ करना है तो नियोन के उपर टैप करना काफी नियोन इफेक्ट देखने का मिल जा कंवेसे कोच्छланन इफेक्ट नियोन जाका इने संसे किसी को ही आप यूज कर सकते हो इसे अपलाई के तो कुछ ऐसा को एर तो यहां पर आपको जो काम का चीज है यार वो टेक्स्ट मिलता है तो आपको पता होगा ठीक है टेक्स्ट को पर क्लिक करेंगे एंड जो भी हमें लिखना हो तो उसे लिख के जस्ट यहां पर हम अधिक कर देते हैं और उसके बाद अगर इसमें आपको को एडिटिंग करना है तो जो कि आपको पता ही है हम सिंपल से इसे डन कर देते जो इसमें आपको कमाल का चीज है वह आपको यहां पर रहता है वेमlets इंन्हेंसर को पर आपक्लिक करना एड़् इंहेंस को सेलेड़ करना इडिन उसके बाद आपका फोटो का जो क्oka ए होसाश कर देता जो कि काफ़ी north speak एक याफ्य क्लिग कर दो इसे था Will तेकेंड एप्लिकेसन है पोलर, पोलर को हम जैसे ही ओपेंड करेंगे कुछ ऐसा इंटर्फेस है हमारे सामने आएगा ठीक है इसमें एक कमाल का चीज है एक क्लिक में हम अपने फोटो को एडिट कर सकते हूँ वो कैसे किया जाते है वो मैं आपको बताता हूँ बाट उससे प आपने फोटो को हमस्य कर लेते है ठीक है फोटो को हम चुछ हो चुक है अब इसमें एडिटिंग करने के लिए फिल्टर के ऊपर आप टैब करके कोई फिल्टर से आपकर सकते हूँ ये फिल्टर कहा से आते हैं ये मिन्स डैर्टली अगर आपको देखोगे नहीं मिलेगा यह filter को add किया जाता है तो कैसे add किया जाता है यह मैं आपको बताने वालों बट थोड़ा देर में ओके उसके बाद यहां पर आपको adjust का option मिलता है ठीक है adjust को पर आप जैसे ही click करूगा आपके सामने बहुत सारे tool देखने को भी लेगे अब इनहीं टोल का यूज करके आपवाड़ कर सकते हो अगर आपको light को एडिट करना है जैसे ही exposure कर यह ज्यादा तो आप को starting वाल्य को एडिट कर सकते हो color को अगर है तो यहां से आप कलर को कर सकते हो ठीक है भी आपको तूल यहा पयाँ पर किलिक करोों तो तो आपने यूजगे यह तो यहां से आपने फोटो को रिटाचिक यह सब करके आपने फोटो को अच्छा कर सकते हो देर उसके बाद आप यहां पर एक्सपोर्ट आप करके इसे सेव कर सकते हो जो इंपोर्टेंट चीज है वह यह है कि आप एक क्लिक में कैसे अपड़ा फोटो को एडिट कर सकते हूं डिसकबर को पर आपको क्लिक करना यहां पर काफी सारे आपको पहले से टैप्लेट मिल जाए ठीक आप देख से तो बहुत डिफेंट डिफेंट टैपका टैप्लेट ह आपको पसंद आता है फोर एक्जाम्बल यहां पर ब्लैक टोन अच्छा लग रहा है तो इसको पर टैप करके जस्ट आपको क्लिक कर देना ठीक है देख से तुई आपको औरिजिन फोटो एडिट होड़े के बाद फोटो ठीक है तो इस तरी किसे एडिट हो जागा दूसर शेलेड को यह सेडेट करना एड यीज सेभ कर लिया, अपको फिल्टर सब्सके डेकर, एडिक हो एडिट कर देख लुच आपको घुड़े म साप्सरे से तुडेकर करूँए एडिक सेलेक्ट करने के बाद आपके सामने बहूत सारे प्स्सक्राइhando को बिल जहींदीए जयस यहां पर काफ़ी सारे हमें फिल्टर मिलेगे जो अच्छा लगेगा उसे हब apply कर लेगे जैसे कि यह वाला काफ़ी अच्छा लग रहा है तो अब इसे apply कर सकते हैं अब्वी बहुत सारा टूल हमें देखने को मिल जाएंगे जैसे कि adjust को पर अगर हमको क्लिक करें तो यहां प अप्लाई कर सकते हो और अगर नहीं लगता है तो यार छोड़ो ठीक है दूसरे को उपर आते एड कोई और इफेट को आप यहां से देख लेड़ा ठीक है तो जो आपको पसंद लाएका आप उसे यूजिक कर सकते हो बिसिकली यह वाला काफी अच्छा लग रहा है बट इसे ना थोड़ा सा स्काय में अगर रहे तो और अच्छा लगए तो यहां पर मैं अजेस्ट करके अजेस्ट करता हूँ ठीक है बीजी के उपर अगर आपको क्लिक करोगे तो यहां पर आपको काफी सारे आप्सन मिलते है जैसे कि अगर आपको बैक्डाउंद को सिर्फ बिलर करना है तो बीजि B File की ऊपर टैप करता है थोड़ा सا यहां पर टाइम लेगा एंड बैक्डाउंड को ब्लर करना हूँ अगर आपको कोईच और करना है तो मैं फिलहाली से बैक कर ले था हूँ अगर आपको गुलीच इच्छफक्त और तो ग्लीच के उपर आपको टैप कर दो जो ग्लीच एपक्त आइड़ कर दो ग्लीच एफक्त आपके बैकग्राउंड में आड रहे थिक हो भी ऐसे बैकग्राउंड को एडित कर सकते हूँ तो पर अच्छा नहीं लगे स्टेख करें हैं था hook को पर टैप करें कि आप इससे एड़ कर सकते हो जैसे कि यहां पर पर देख पार लागेश्ट एफट करना है को इसे भी से लेट कर करके आप यहां पर सिप्ली इ एड़ कर सकते हो कुछ भी एफेक्ट ठीक है बहुत टाइप का आपको यहाँ पर एफेक्ट मिल जाते हैं देखने को जो पसंद आता है आप उसे एड़ कर लेना एंड उसके बाद यहां से ड़न करते हैं तो टेक्स्ट से तो आपको पता ही होगा यार कि हम यहाँ पर कुछ टाइप कर सकते हैं बेसिक के उपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको फॉन्ट एंड कलर यह सब देखने को मिलेगा एंड फीचर के उपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको थोड़ा डीजाइन देखने को मिलेगा ठीक है तो जो चीज आपको एडिट करना है अच्छा लागे आप उसे select कर सकते हो ठीक है then done करते नौ उसके बाद यहां पर आपको a sticker का उप्सन मिलते हैं तो coffee type को आपको a sticker यहां मिल जागे देखने को जो पसंद आएगा उसे simply से आप use कर सकते हो ठीक है आप यहाँ आप देख सकते हैं और काफी अच्छा हमारा फोटा एडिट हो चुका है नौँ अडिट हो जाए इसका बाद एक्स्पोर्ट इवर टैप करके आप यहाँ से एक्स्पोर्ट कर सकते हो ठीक तो इसतरे के से करके आप इसमें भी एडिटिक कर सकते हु नहीं आपको